यदि a प्लस आयोटा का whole square upon two a minus iota ये p प्लस आयोटा q के बराबर हो तो हमें सिद्ध करना है p square plus q square equal to a square plus one का square upon four a square plus one. तो पहले प्रश्न को ये देखिए कि यहाँ पर p प्लस आयोटा q की वैल्यू दी गई है और हमें ज्ञात करना है p square plus q square. तो थोड़ा सा अगर एनालिसिस करें तो यहाँ से हम ये समझ पाएंगे कि यदि हम इसका संयुग्मी ले लें और उसको गुणा करें इस पद के साथ तो हमें ये p square plus q square मिल जाएगा। तो इसको हल करने के लिए सबसे पहला चरण होगा कि p प्लस आयोटा q का संयुग्मी या फिर p प्लस आयोटा q बार ये हम पहले ज्ञात कर लेंगे। तो दिया गया है p plus iota q equal to a plus iota का square upon two a minus iota. तो यहां से हम लिखेंगे p प्लस आयोटा q का bar equal to a plus iota square upon two a minus iota और ये पूरे का बार। तो आपको ये पता है कि z one, z one upon z two का बार ये होता है z one bar upon z two bar. तो इस तरीके से हम इसको आगे ऐसे लिख सकते हैं, a प्लस आयोटा का स्क्वायर का bar upon two a minus iota और ये इसका बार। तो आपको ये पता है कि यदि कोई समित संख्या z equal to x plus iota y हो तो इसका जो संयुग्मी है इसे z बार से प्रदर्शित करते हैं, ये होता है x माइनस आयोटा y। इन दोनों के बीच में जो चिन्ह है इसे हम बदल कर लिख देते हैं तो हमें उस संख्या का संयुग्मी मिल जाता है। तो यहाँ पर ये हर में जो संख्या है इसका संयुग्मी होगा टू ए प्लस आयोटा और ये जो संख्या दिख रही है इसका संयुग्मी निकालने के लिए हम इस तरीके से इसे लिख सकते हैं, a प्लस आयोटा का बार और फिर इसका स्क्वायर। तो यहां से हम लिख सकते हैं p प्लस आयोटा q का बार इक्वल टू, इसका जब बार ले लेंगे तो हमें मिल जाएगा a माइनस आयोटा का ये स्क्वायर हो जाएगा और नीचे में जो हमें राशि मिल रही है टू ए प्लस आयोटा। तो यदि हम इसे समीकरण एक नाम दे दें और इसे समीकरण दो नाम दे दें और हम दोनों का गुणा करें, समीकरण एक और दो का गुणा करेंगे तो हमें लेफ्ट साइड में मिलेगा p प्लस आयोटा q और ये दूसरी राशि है p plus iota q का बार। जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा p minus iota q equal to, ये पहले समीकरण का जो राइट हैंड साइड है that is a plus iota का square upon two a minus iota, और फिर ये दूसरे समीकरण का राइट हैंड साइड है that is a minus iota का square upon two a plus iota. अब ये जो लेफ्ट हैंड साइड है इसको आप सॉल्व करेंगे तो देखिए ये ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म पे है, तो आप लिखते हैं a plus b into a minus b equal to a square minus b square. जब इसे आप सॉल्व करेंगे तो मिलेगा p square minus iota square q square equal to, ये देखिए ये ए प्लस बी और ये ए माइनस बी के फॉर्म पे है, तो हम इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं a plus iota into a minus iota, और फिर ये जो स्क्वायर है दोनों पदों का उसे हमने बाहर रख, बाहर लिख लिया है। अब ये ए माइनस बी और ए प्लस बी अगेन फिर से, तो हमें क्या मिलेगा टू ए का square minus iota square. Left hand side में आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट करेंगे तो आपको ये पद मिल जाएगा p square plus q square equal to, ये ए प्लस आयोटा और ए माइनस आयोटा, इसे हल करेंगे तो मिलेगा a square minus iota square और बाहर में ये स्क्वायर। फिर नीचे जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा फोर ए स्क्वायर। अब ये आयोटा स्क्वायर है और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर की जो वैल्यू होती है ये माइनस वन होती है, तो माइनस वन को यहाँ पे पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा ये जो वैल्यू है ये प्लस वन। अब अगेन यहाँ पर देखिए ये आयोटा स्क्वायर है, इसे और हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा a square plus one. Iota square की वैल्यू माइनस वन होती है तो माइनस और माइनस यहाँ पर ये प्लस वन हो जाएगा, और फिर इसका ये जो पद है इसका स्क्वायर है upon four a square plus one. तो यहाँ से हमें मिल गया p square plus q square equal to a square plus one का square upon four a square plus one, और यही हमें सिद्ध करना था जो कि सिद्ध हुआ। तो अगला प्रश्न है, यदि z equal to two minus three iota हो तो सिद्ध करना है z square minus four z plus thirteen equal to zero. तो इसे आगे हल करते हैं। देखिए हमें क्या ज्ञात करना है, z square minus four z plus thirteen, और यहां पर जो हमें पद दिया गया है यह है z equal to two minus three iota. तो अगर ये टू है इसको मैं पक्षांतर करके लेफ्ट साइड पे ले आऊं और अगर उसका मैं वर्ग कर दूं तो शायद मुझे ये पहले के दो पद मिल जाएंगे। तो चलिए आगे करके देखते हैं। Z minus two equal to minus three iota. अब ये पद में वर्ग है तो दोनों पक्षों का हम वर्ग करेंगे तो वर्ग करने पर आपको मिलेगा z minus two का square equal to minus three iota square. इसे और आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा z square minus four z plus four. A minus b का होल स्क्वायर, आपको ये पता है ए माइनस बी का whole square equal to A square minus two A B plus B square. इसका हम इस्तेमाल यहाँ पर कर रहे हैं। इसी तरीके से माइनस थ्री आयोटा का होल स्क्वायर है, यहाँ पर माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा चूंकि ये स्क्वायर है, और थ्री का स्क्वायर नाइन और आयोटा का आयोटा स्क्वायर हो जाएगा। अब चूंकि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू जो माइनस वन होती है वो वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमें मिलने वाला है z square minus four z plus four equal to nine into minus one that is minus nine. ये क्यों? आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन रखने से। तो यहाँ से ये जो माइनस नाइन है उसका हम पक्षांतर करके लेफ्ट हैंड साइड पे ले आते हैं। Z square minus four z plus four plus nine equal to zero. अब ये दोनों पद को हम जोड़ देते हैं तो मिल जाएगा z square minus four z plus thirteen equal to zero, जो कि हमें सिद्ध करना था। तो इस तरीके से हमने प्रश्न को हल किया। प्रश्न है, यदि iota into z cube plus z square minus z plus iota equal to zero हो तो दर्शाइए कि mod z equal to one होगा। तो चलिए पहले हम हल करते हैं। पहली राशि यह दिया गया है, ये जो पद हमें दिया गया है उसे हम लिख लेते हैं, iota into z cube plus z square minus z plus iota equal to zero. अब चूंकि हमें मॉड z की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पर हमें आयोटा दिख रहा है पहले टर्म के साथ, अल्टीमेटली ये जो हमें बहुपद दिख रहा है इक्वल टू ज़ीरो समीकरण है, इसे हमें पहले गुणनखंड कर लेना है, उसके बाद हम इस रिजल्ट तक पहुंच सकते हैं। तो इसे आगे हल करने के लिए हम आयोटा से भाग दे देते हैं हर एक पद को। तो पहले पद को जब आयोटा से भाग देंगे तो सिर्फ z cube बचेगा। इसी तरीके से दूसरे पद में हमें z square upon iota मिलेगा, तीसरे पद में z upon iota मिलेगा और चौथे पद में हमें वन मिल जाएगा, iota upon iota that is one. अब ये देखिए कि ये z upon iota है, ऊपर एक अलग समित संख्या है और नीचे एक अलग समित संख्या है। तो हम हल कर लेते हैं जेड स्क्वायर अपॉन आयोटा में। यदि हम आयोटा का गुणा और भाग कर दें तो नीचे हमें मिल जाएगा आयोटा स्क्वायर और ऊपर मिल जाएगा आपको आयोटा इंटू जेड स्क्वायर। और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन होती है, तो इसमें हम उसको पुट कर देंगे तो आपको मिल जाएगा minus iota into Z square. इसी तरीके से ये जो दूसरा पद है इसे भी हम हल कर लेते हैं। Z upon minus Z upon iota है तो आप इसे लिखेंगे minus Z upon iota into iota upon iota. अब देखिए आयोटा इंटू आयोटा ये हो जाएगा आयोटा स्क्वायर और ये माइनस साइन पहले से है, और z into iota करेंगे तो आपको मिल जाएगा z iota. अब फिर आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, यहाँ पर जब आप पुट करेंगे तो minus z iota upon minus one और ये माइनस और माइनस दोनों कैंसिल हो जाएगा। अल्टीमेटली हमारे पास जो वैल्यू बचेगी वो है z iota. तो ये जो दो वैल्यू हमें मिल रही है, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू, इसे हम यहाँ पर पुट कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा z cube minus iota z square plus z iota, ये वाली वैल्यू, फिर ये plus one equal to zero. अब गुणनखंड करने के लिए हम पहले दो पदों में कुछ उभयनिष्ठ निकालेंगे और अंतिम दो पदों में कुछ उभयनिष्ठ निकालेंगे। तो यहाँ से हम z square जो है वो उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो वैल्यू बचेगी ये होगी z माइनस आयोटा, और इन दोनों पदों में अगर आयोटा को कॉमन ले लिया जाए तो आयोटा z और यहाँ पर हम लिखेंगे minus iota equal to zero. देखिए यहाँ पर ये प्लस साइन है और ये माइनस साइन है, अगर इसे हम गुणा करके देखें तो आपको क्या मिलेगा, iota z minus iota square, और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, प्लस माइनस वन, तो आयोटा z plus one. देखिए हम यहाँ तक पहुँच गए। तो इस तरीके से हमने जो गुणनखंड किया है ये सही किया है। अब दोनों पदों में z माइनस आयोटा जो है वो कॉमन है, तो z माइनस आयोटा को हम कॉमन ले लेंगे तो हमें मिल जाएगा z square plus iota equal to zero. दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है तो यहाँ से हमें मिलेगा z minus iota equal to zero या फिर z square plus iota equal to zero. यहाँ से z equal to iota मिलेगा, अगर दोनों का हम मॉड ले लें तो हमें मिल जाएगा mod z equal to iota का मॉड, और आयोटा का मॉड क्या होगा, देखिए z इक्वल टू अगर a प्लस आयोटा बी हो तो इसका मॉड हम क्या लिखते हैं, square root over real part का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर। अब यहां पर सिर्फ रियल पार्ट, यहां पर सिर्फ इमेजिनरी पार्ट है, रियल पार्ट नहीं है, तो इसका मतलब ये कि रियल पार्ट यहां पर जीरो है और इमेजिनरी पार्ट वन है। तो ओवरऑल स्क्वायर रूट ओवर आप वन का स्क्वायर करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो होगी वन। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं mod z equal to one. तो ये लेफ्ट हैंड साइड में जो हमें मिला था इस टर्म के लिए हमने z mod z equal to one ये प्रूफ कर लिया है। अब ये जो दूसरा पद है इसके लिए हम देखते हैं z square plus iota equal to zero है, z square equal to ये मिल जाएगा माइनस आयोटा। अगर दोनों तरफ हम मॉड ले लें इस तरीके से तो आपको जो वैल्यू मिलेगी ये मिलेगी mod z square equal to one, और इससे हम आगे कंक्लूजन ये निकाल सकते हैं कि ये mod z equal to one होगा। तो इस तरीके से दोनों स्थितियों में हमें mod z equal to one मिल रहा है। तो इस तरीके से यह सिद्ध होता है कि यदि iota z cube plus z square minus z plus iota equal to zero हो तो mod z equal to one होगा। तो अगला प्रश्न लेते हैं। हमें कहा जा रहा है कि सिद्ध कीजिए कि सम्मिश्र संख्याओं one plus iota minus two plus three iota और फाइव बाई थ्री आयोटा से निरूपित होने वाले बिंदु समरेख है। तो आपने थोड़ी देर पहले ये देखा था कि सम्मिश्र संख्याओं को हम किसी समतल पर या सम्मिश्र समतल पर किस तरीके से प्रदर्शित करते हैं। तो हम ये मान करके चलते हैं कि पहला z1 जो है ये वन प्लस आयोटा है और इसका जो क्रमिक युग्म है इसे मैं ए वन वन या ले लेता हूं। Z2 जो है ये minus two plus three iota, तो इसके लिए क्रमिक युग्म में b minus two comma three ये मैं ले रहा हूं, और z3 जो कि फाइव बाई थ्री आयोटा है तो इसका जो हमें क्रमिक युग्म मिलेगा ये zero comma five by three मिलेगा। अब यहां पर कहा गया है कि इस तीनों बिंदुओं से समित संख्या जो निरूपित हो रही है ये सारे बिंदु जो है वो समरेख है। तो पिछली कक्षा में आपने पढ़ा है कि यदि तीनों बिंदु समरेख होती है तो उससे बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य होता है। तो आपको ये पता है कि यदि त्रिभुज के शीर्ष के निर्देशांक x one y one, B x two y two और C x three y three हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है one by two x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. ये इक्वल टू ज़ीरो होगा यदि ये तीनों बिंदु समरेख हो। देखिए ये एक चक्रीय क्रम में है, यहाँ पर अगर x1 है तो यहाँ पर आपको y2 और y3 मिलेगा। फिर दूसरे पद में जब शुरुआत होती है x2 से तो 2 के बाद आता है 3, 3 के बाद आता है 1। इसी तरीके से यहाँ पर अगर 3 है तो 3 के बाद आएगा 1 और 1 के बाद आएगा 2। तो ये जो 1, 2 और 3 है ये चक्रीय क्रम में चलते जा रहे हैं। तो इस तरीके से आप इस फार्मूले को याद रख सकते हैं। तो यहाँ से हम वैल्यू पुट करते हैं। देखिए एक्स ए जो है एक्स वन वाई वन है, इसका मतलब ये कि ये जो कोऑर्डिनेट है ये एक्स वन है और ये वाई वन है। एक्स वन की जो वैल्यू है यहाँ से हम लिखेंगे वन, वाई टू ये वाली जो वैल्यू है ये वाई टू होगी, दैट इज थ्री, और ये वाली वैल्यू वाई थ्री होगी। एक्स टू, एक्स टू की जो वैल्यू है ये माइनस टू है तो हमने यहाँ पे माइनस टू रखा। वाई थ्री ये फाइव बाई थ्री है और वाई वन जो है ये वन है, प्लस एक्स थ्री ज़ीरो है। तो ज़ीरो के बाद आगे कोई भी पद हो इसे लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपसे ज़ीरो से गुणा करेंगे तो वो पद हमें शून्य मिलेगा। तो इस तरीके से आगे हल करते हैं। वन बाई टू, अब किसी संख्या का एक से गुणा करेंगे तो वो संख्या आपको मिल जाएगी। यहाँ पर लघुत्तम समापवर्त मिलेगा तीन और तीन और तीन का गुणा करेंगे तो नौ और नौ ऋण पाँच यहाँ पर पहला पद मिल रहा है। फिर यहाँ पर भी लघुत्तम समापवर्त जो मिलेगा आपको तीन मिलेगा, ऊपर मिल जाएगा पाँच ऋण तीन। आगे हल करते हैं। वन बाई टू, यहाँ पर नौ ऋण पाँच करेंगे तो आपको मिल जाएगा चार। इसी तरीके से पाँच में तीन घटाएंगे मिल जाएगा दो और दो और दो का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा चार। इस तरीके से ये चार बटे तीन हो गया। चार बटे तीन और चार बटे तीन इसका अंतर होगा शून्य, तो एक बटे दो गुनी शून्य करेंगे तो आपको मिल जाएगा शून्य। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर त्रिभुज का क्षेत्रफल जो हमें मिला है ये शून्य मिला है। तो इससे सिद्ध होता है कि जो समित संख्या है one plus iota minus two plus three iota और फाइव बाई थ्री आयोटा, इससे निरूपित होने वाले जो बिंदुएं हैं ये सारे बिंदु समरेख हैं। और भी आगे जो प्रश्न होंगे जहां पर समांतर चतुर्भुज से संबंधित प्रश्न होंगे वहां पर भी आप, वहां पर आप सामान्य ज्यामितीय नियमों का उपयोग करके उसे हल कर सकते हैं। तो अब हम पढ़ने वाले हैं द्विघातीय समीकरण, जिसका मानक रूप होता है a x square plus b x plus c equal to zero, जहां पर ए का मान शून्य नहीं होता। जैसे ही ए का मान शून्य होगा यह जो समीकरण है ये रैखिक समीकरण में परिवर्तित हो जाएगा। और आपने पढ़ा है कि रैखिक समीकरण ऐसा समीकरण होता है जिसमें चर राशि की अधिकतम घात एक होती है, लेकिन ये जो द्विघातीय समीकरण है इसमें हमें जो घात है वो दो चाहिए। तो इसे हम हल करने के पहले एक मूलभूत प्रमेय है जिससे हम देखते हैं।
इसका कथन कुछ इस प्रकार है। N घात का प्रत्येक बहुपद n शून्यांक रखता है, या फिर दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि n घात के प्रत्येक बहुपद के n मूल होते हैं। तो इसका क्या तात्पर्य है? देखिए, यहाँ पर ये एक वर्ग समीकरण है। वर्ग समीकरण में चर राशि की अधिकतम घात जो है ये दो है। तो इसका तात्पर्य यह है इस सिद्धांत के अनुसार कि इस समीकरण को हल करने पर x के ऐसे दो मान मिलेंगे जो इस दिए गए समीकरण को संतुष्ट करेगा। उसी तरीके से हम जानते हैं कि रैखिक समीकरण जो होता है उसमें चर राशि की अधिकतम घात एक होती है। तो उस समीकरण को हल करने पर हमें x का सिर्फ और सिर्फ एक ही मान मिलेगा जो उस समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो इस तरीके से यह प्रमेय है। अब पिछली कक्षा में आपने पढ़ा था कि a x square plus b x plus c equal to zero, इसका जो हल है उसे हम सूत्र विधि से लिखते हैं x equal to minus b plus minus root over b square minus four a c upon two a. और आपने इस राशि को विविधकर कहा था जिसे d से प्रदर्शित करते हैं, इसका मान होता है b square minus four a c. और जब d का मान ऋणात्मक संख्या होती है तो हम कहते हैं कि ये जो मूल जो होंगे मूल काल्पनिक होंगे। जब मूल काल्पनिक होंगे तो उसे हम आगे हल करेंगे। पिछली कक्षा में आपने यहीं तक किया था। तो हमारे पास एक वर्ग समीकरण है x square plus x plus one equal to zero, ये वर्ग समीकरण है। इसका हमें हल ज्ञात करना है, अर्थात x का हमें दो ऐसे मान निकालने हैं जो इस दिए गए समीकरण को संतुष्ट करता है। तो इसके पहले हम क्या करेंगे, जो द्विघातीय समीकरण है या वर्ग समीकरण है इसका मानक रूप यही है a x square plus b x plus c equal to zero. तो हम यहाँ पर गुणांकों की तुलना करते हैं। तो ये, ये जो समीकरण को अगर मैं दो नाम दे दूं तो एक और दो की तुलना करने पर यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वो ए, ए है और यहाँ पर एक है। तो हमें तुलना करने पर हमें मिलेगा a equal to one. Similarly यहाँ पर x का जो गुणांक है वो b है और यहाँ पर x का जो गुणांक है वो एक है, और यहाँ पर जो अचर राशि c है और यहाँ पर एक है, तो हम लिखेंगे c equal to one. तो यदि यहाँ पर हम विविधकर का मान या डिस्क्रिमिनेंट d का मान निकालें तो हमें मिलेगा d इक्वल टू होता है b square minus four a c. तो ये b का मान एक है माइनस फोर ए सी, इसे जब हल करेंगे तो मिलेगा one minus four equal to minus three, जो कि एक ऋणात्मक संख्या है। तो यहां से हम कह सकते हैं कि जो मूल होंगे वर्ग समीकरण के मूल काल्पनिक होंगे।
आगे हम इसे दो अलग अलग विधियों के द्वारा हल कर सकते हैं। एक है सूत्र विधि, जो कि ये फार्मूला है, और दूसरा हम गुणनखंड विधि का इस्तेमाल करके इसे हल कर सकते हैं। तो चलिए इस सूत्र को उपयोग करते हैं और हल करते हैं। X equal to minus b, तो माइनस चिन्ह पहले रहेगा और b का मान है एक, तो यहाँ पर हम इसे पुट कर देंगे। फिर plus minus square root over b square, तो b, b मतलब एक है, तो यहाँ पर ये वन का स्क्वायर हो जाएगा, minus four into a into c upon two a, a का मान जो यहाँ पर एक है। इसे आगे हल करेंगे तो मिलेगा माइनस वन प्लस माइनस, ये हमने अभी यहाँ पर हल किया था, देखिए one minus four that is minus three मिला था, तो हम इसे यहाँ पर लिखेंगे माइनस थ्री अपॉन टू। और थोड़ी देर पहले आपने पढ़ा था कि आयोटा जो होता है ये होता है square root over minus one, तो ये जो स्क्वायर रूट माइनस थ्री है इसे हम लिखेंगे minus one plus minus root over ये माइनस वन और रूट थ्री अपॉन टू। तो ये जो संख्या हमें दिख रही है इसे हम आयोटा लिखेंगे, तो हमें मिल जाएगा x equal to minus one plus minus root three into iota upon two. अब देखिए यहाँ पर x का हमें दो मान मिलेगा, मान लेते हैं कि पहला मान x1 है, तो एक बार आप धन चिन्ह ले लीजिए तो आपको मिलेगा x या x1 one equal to minus one plus root three iota upon two, और ऋण चिन्ह लेने पर हमें जो मान मिलेगा वो क्या होगा, minus one minus root three iota upon two. तो ये जो है इस प्रश्न का उत्तर है, जहां पर हमने दिए गए वर्ग समीकरण की तुलना वर्ग समीकरण के मानक रूप से करके गुणांकों ए, बी और सी का मान ज्ञात किया और फिर सूत्र विधि का इस्तेमाल करके हमने यहाँ पर x का मान ज्ञात किया है। तो अगला प्रश्न है x square minus x plus one equal to zero. ये हमें एक वर्ग समीकरण दिया गया है या द्विघाती समीकरण दिया गया है, इसमें हमें x का मान ज्ञात करना है। तो पहली बात ये सूत्र विधि लगा करके देख लेते हैं और फिर दूसरे विधि से भी हम इसे हल करके देखेंगे। तो वर्ग समीकरण का जो मानक रूप होता है वो होता है a x square plus b x plus c equal to zero से तुलना करने पर, किसकी तुलना कर रहे हैं, समीकरण एक की तुलना कर रहे हैं समीकरण दो से। तो पिछली बार हमने किया था a इक्वल टू वन है, b equal to minus one है और c इक्वल टू वन है। यहाँ पर यदि d का मान निकालना हो तो b square minus four a c, ये हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। B की जो वैल्यू है ये माइनस वन है, इसका square minus four into a into c, इसे हल करेंगे तो मिलेगा one minus four equal to minus three. तो यहाँ पर d का मान जो है वो ऋणात्मक संख्या आ रही है, तब हम कह सकते हैं कि मूल काल्पनिक होंगे।
चलिए आगे हल करते हैं। सूत्र विधि से हम लिखते हैं x equal to minus b plus minus root over b square minus four a c upon two a. B का मान है ऋण एक, तो ये माइनस और ये minus one, then plus minus root over b square minus four a c. ये देखिए b square minus four a c को हमने सॉल्व किया है और ये माइनस थ्री आया है। यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा minus three upon two into one, that is two a. इसे आगे हल करेंगे तो आपको मिलेगा ये माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस वन प्लस माइनस। अब देखिए ये जो रूट स्क्वायर रूट के अंदर माइनस थ्री है, इसे हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, root three into root minus one upon two. तो हम ये जानते हैं कि जो स्क्वायर रूट माइनस वन है ये आयोटा है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं x equal to one plus minus root three into iota upon two. क्यों? Iota square equal to minus one या फिर iota equal to square root over minus one, ये इसका रीजन है। अब यहाँ पर एक मान हमें धनात्मक रखने पर मिलेगा और दूसरा मान जो है वो ऋणात्मक रखने पर मिलेगा। तो पहला ले लेते हैं धन चिन्ह लेने पर, मान लेते हैं कि ये x1 है, तो x1 one equal to one plus root three iota upon two और माइनस चिन्ह लेने पर मान लेते हैं कि ये x2 है, तो यहाँ पर हमें मिलेगा one minus root three iota upon two. तो ये वर्ग समीकरण में जो चर राशि है x, उसका एक मान है और ये दूसरा मान है जो कि इस दिए गए समीकरण को संतुष्ट करता है। तो अब हम यहाँ पर दूसरी विधि देखते हैं। दूसरी विधि में हम गुणनखंड का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए x square plus x square minus x plus one equal to zero है। ये एक वर्ग समीकरण है। इसे पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हमें इस्तेमाल करना होगा एक सर्वसमीका का, जो कि है a प्लस बी का whole square equal to a square plus two a b plus b square. अब चूंकि यहाँ पर माइनस है तो हम a माइनस बी जो फार्मूला है उसका उपयोग कर लेते हैं। तो ये हमें मिलेगा a माइनस बी का whole square equal to a square minus two a b plus b square. अब पूर्ण वर्ग बनाने के लिए देखिए कि ये एक्स स्क्वायर है, ये तो अपने आप में पूर्ण वर्ग है, लेकिन ये जो बीच का पद है ये माइनस एक्स है, और यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि जो बीच का पद होता है यहाँ पर टू तो जरूर होता है। तो इसे पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, देखिए एक्स स्क्वायर है, पहले हम टू का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, फिर हम टू का डिवाइड कर रहे हैं और फिर ये एक्स पहले से है।
plus one equal to zero. तो ये इक्वलिटी अभी भी बनी हुई है क्योंकि हमने जिस संख्या का गुणा किया है उस संख्या का भी हमने भाग भी कर दिया है। अब ये टू ए बी के फॉर्म पे तो दिख रहा है, ये जो x है यहाँ पर ये a के इक्विवेलेंट है, वैसे ही ये टू यहाँ पर भी ये टू है, यहाँ पर ये x ये a के इक्वल है, तो यहाँ पर जो क्वांटिटी बच रही है वन बाई टू ये b के इक्वल होगा, ये ऑब्वियस सी बात है। तो हम क्या करेंगे, ये a माइनस बी का होल स्क्वायर बनाने के लिए वन बाई टू का स्क्वायर, यहाँ पर क्या आ रहा है b का स्क्वायर, तो इसका मतलब है वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो हमें मिलेगा वन बाई फोर, तो वन बाई फोर को हम ऐड करेंगे और सब्सट्रैक्ट करेंगे, तो ये x square minus two into one by two into x plus one by four plus one minus one by four equal to zero. तो देखिए यहाँ पर मैंने वन बाई फोर को ऐड किया तो वन बाई फोर को मैंने सब्सट्रैक्ट भी कर दिया है, तो इस तरीके से ये जो समीकरण है उसकी इक्वलिटी बनी हुई है। तो पहले के जो तीन पद हमें दिख रहे हैं ये वर्ग समीकरण के स्टैंडर्ड फॉर्म को बिलोंग करता है। तो यहाँ से हम इसे लिख सकते हैं x minus one by two का होल स्क्वायर प्लस, इसे जब सॉल्व करेंगे one minus one by four तो ये आ जाएगा four minus one that is three, three by four इसका मान हमें मिलने वाला है। तो ये जो समीकरण हमें दिख रहा है इसे हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, x minus one by two का whole square minus iota square three by four. तो ये जो थ्री बाई फोर है इसे हम रूट थ्री अपॉन टू का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं। देखिए रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा थ्री और टू का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा फोर। यहाँ पर आयोटा स्क्वायर दिख रहा है तो हमने क्या किया है, ये जो प्लस है इसके जगह हमने माइनस लिखा है और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो उसका हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। अब ध्यान से देखिए ये भी एक सर्वसमिका के मानक रूप को से संबंधित है। वो कैसे, a square minus b square equal to a plus b into a minus b से, तो इसका हम इस्तेमाल करेंगे। ए के जगह में ये पूरी राशि है और बी के जगह में ये पूरी राशि है, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, x minus one by two minus, अगर ये वाला पद लें तो चलिए पहले हम प्लस वाला पद ले लेते हैं, तो plus iota root three upon two, ये a प्लस बी हो गया, फिर a माइनस बी, तो ये a की वैल्यू है माइनस बी और b की वैल्यू है iota root three by two equal to zero. तो अब देखिए कि ये दोनों अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है तो या तो ये पद शून्य के बराबर होगा और ये पद शून्य के बराबर होगा तो दोनों को हम अलग अलग इक्वेट कर लेंगे। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? X minus one by two plus iota root three upon two equal to zero, या फिर ये वाला पद x minus one by two minus iota root three upon two equal to zero. तो इसको हम जब आगे हल करेंगे तो हमें मिल जाएगा x equal to ये जो माइनस है राइट हैंड साइड में शिफ्ट होकर के या पक्षांतर करने पे हमें प्लस मिल जाएगा और ये जो प्लस है उधर जाकर के माइनस हो जाएगा। तो इसे हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं। यहाँ पर लघुत्तम समापवर्त्य दो है और यहाँ पर ये एक और ये आयोटा वर्गमूल तीन। या फिर ये जो मान है इसे अगर हम लिखें x equal to ये माइनस है राइट हैंड साइड में जा करके या पक्षांतर करके ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस है वो भी आगे जा करके राइट हैंड साइड पे जा करके प्लस हो जाएगा। यहाँ पर भी लघुत्तम समापवर्त्य दो है तो यहाँ पर हमने दो लिख दिया और अंश में जो राशि है वो one plus iota root three. तो इसे हम अगर x1 दे दें और इसे हम x2 दे दें तो देखिए कि ये जो मान हमें मिल रहा है, ये मान और ये मान आपस में बराबर है, उसी तरीके से ये मान और ये मान आपस में बराबर है। तो आप किसी भी विधि का उपयोग करिए, द्विघाती वर्ग समीकरण को हल करने पर जो आपको उत्तर मिलेगा वह अद्वितीय ही होगा। तो मुझे लगता है कि आप अभ्यस्त हो चुके हैं वर्ग समीकरण को सूत्र विधि के द्वारा हल करने की विधियों से। तो हम यहाँ पर डायरेक्टली लिखने वाले हैं। वर्ग समीकरण से जब तुलना करेंगे तो आपको मिलेगा a equal to one, b equal to eight iota. ध्यान जी ध्यान दीजिए यहाँ पर ये एट आयोटा है, इसके पहले हमने कोई भी ऐसा प्रश्न हल नहीं किया जिसमें आयोटा जो है वो उपयोग में आता है। यहाँ पर plus three C equal to, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि ए इक्वल टू आपको तुलना करने पर मिलने वाला है थ्री और बी इक्वल टू आप लिखेंगे एट आयोटा और सी इक्वल टू थ्री। तो ये कैसे आया? वर्ग समीकरण के मानक रूप से तुलना करने पर यह आया। और फिर x equal to minus b plus minus root over b square minus four a c upon two a, इसमें मान रख दीजिए माइनस बी, तो ये हो जाएगा minus eight iota. Eight iota तो पॉजिटिव है लेकिन यहाँ पर माइनस साइन का इस्तेमाल हुआ है इसलिए ये माइनस एट आयोटा होगा। फिर plus minus root over b square, तो यहाँ पर आप लिखेंगे एट आयोटा का स्क्वायर माइनस फोर ए, ये तीन है और सी ये भी तीन है अपॉन टू ए और ए का मान तीन है, तो यहाँ पर ये मान रख दीजिए। तो इसे हम आगे हल करते हैं, minus eight iota plus minus root over, इसे आप हल करेंगे तो मिलेगा सिक्सटी फोर आयोटा स्क्वायर और इसको हल करेंगे तो आपको मिलेगा थर्टी सिक्स अपॉन सिक्स।
अब ये आ जाएगा minus eight iota plus minus root over, ये देखिए ये आयोटा स्क्वायर है, इसका मान आपको पता है कि ये माइनस वन होता है, तो माइनस वन का मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर से करेंगे तो आपको मिल जाएगा माइनस सिक्सटी फोर और ये माइनस थर्टी सिक्स पहले से जो था अपॉन सिक्स। इसको हम हल कर लेते हैं तो आपको मान मिलेगा minus eight iota plus minus root over minus hundred upon six. अब ये जो हंड्रेड है इसे हम दो तरीके से लिख सकते हैं, माइनस एट आयोटा और ये प्लस माइनस। पहले तो आप हंड्रेड को अलग कर लीजिए और फिर स्क्वायर रूट माइनस वन लगा लीजिए और अपॉन सिक्स। तो आपको पता है कि ये स्क्वायर रूट हंड्रेड ये टेन होता है, तो आप यहां से लिखेंगे x equal to minus eight iota plus minus ten iota. Iota का मान जैसे कि आपको पता है ये स्क्वायर रूट माइनस वन होता है अपॉन सिक्स। तो एक बार हम धन चिन्ह लेकर के चलेंगे, दूसरी बार ऋण चिन्ह लेकर के चलेंगे। तो धन चिन्ह लेने पर मान लेते हैं कि ये जो वैल्यू हमें मिल रही है एक्स वन है, minus eight iota plus ten iota upon six. इसे आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा टू आयोटा अपॉन सिक्स और आगे हल करेंगे तो मिलेगा आयोटा अपॉन थ्री। तो ये x का एक मान है जो कि इस समीकरण को संतुष्ट करेगा। इसी तरीके से ऋण चिन्ह लेने पर x equal to minus eight iota minus ten iota upon six, यहां पर हम ऋण चिन्ह का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसे आप सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus eighteen iota upon six. और फिर मान लेते हैं कि ये एक्स टू है, तो ये x two equal to minus three iota. तो इस तरीके से हमें दो मान मिला, एक्स वन जो है ये आयोटा अपॉन थ्री और एक्स टू जो दूसरा मान मिला ये है माइनस थ्री आयोटा। ये इसका उत्तर है।